Welcome to recipe of the week आज मैं आपके साथ निम्बू का रस एक साल तक कैसे स्टोर कर सकते हैं वो दिखाने वाली हूँ और कही बार हम निम्बू का रस स्टोर करते हैं तो वो कड़वा हो जाता है तो आप इस टिप्स के साथ स्टोर करोगे तो आपका निम्बू का रस एक साल तक ऐसा ही रहेगा तो ये निम्बू का रस स्टोर करने के लिए मैंने ये दो किलो निम्बू लिये हो और निम्बू हमें पतली चाल वाले लेने हैं पतली चाल जो होती है इसमें निम्बू का रस थुड़ा जादा रहता है तो मैंने निम्मू को अच्छे से दो के इस तरह से ले लिया है मोटी चाल वाले निम्मू में रस थोड़ा कम रहता है तो हमें पतली चाल वाले ही निम्मू लेने है तो सारे निम्मू को हम इस तरह से पोँच लेंगे अच्छे से हमें साफ कपडे से पौुच लेना है जिससे पानी का बिल्बकुल भी हिस्था ना रहे अभी निम्मू को हम थोड़ा सा इस तरह से सरफेश पे इस तरह से रगर देंगे जिससे जो निम्बू का रस होता है वो अंदर थोड़ा सेपरेट हो जाता है और जल्दी से हम निकाल सकते हैं और बीच में से हम इस तरह से काट लेंगे इस तरह से तो सारे निम्बू को मैं इसी तरह से काट के तयार कर देती हूं और बाद में हम साथ में ही रस निकालेंगे तो इस तरह से सारे निम्बू में काट लेती हूँ एक में से दो टुकडे करने है तो सारे निम्बू में इसी तरह से काट लेती हूँ बीच में से इस तरह से निम्बू को हमें अच्छे से पोश के ही यूज में लेना है वरना एक भी बून पाने का इसमें जाएगा तो हमारा निम्बू का रस भीगर जाएगा तो सारे निम्बू मेंने इसी तरह से काट लिये आप देख सकते हो, दो किलो जो मैंने निम्बू लिये थे, वो सारे मैंने इस तरह से बीच में से काट लिया है, अभी मैंने काच का बाउल ले लिया है, इसके उपर मैंने इस तरह से छणनी रखी है, और ये मेरे पास निम्बू का रस निकालने का सांचा है, ये लकडे का है स्टीर का भी आता है और प्लास्टिक का भी आता है तो ये मेरे पास लकड़े का है तो मैं इसी तरह से जो हमने एक में से दो टुकड़े किये तो एक एक टुकड़ा में इस तरह से बीच में रखती जाओंगी और अच्छे से प्रेस कर लोंगी और इस तरह से हम छन्नी रखी यह हमने तो साथ में ही यह चान भी लेंगे हम जिसे एक भी बीज अंदर ना जाए क्योंकि गलती से भी अंदर बीज चला जाएगा तो जो हमारा निम्बू का रस है वो कड़वा हो जाएगा तो यह छोटी-छोटी टिप्स के साथ आप निम्बू का रस टोर करोगे तो आप का रस बिल्दकुल भी कड़वा नहीं बनेगा और एक साल तक ऐसे ही रहेगा और हम इसे स्टोर करने के लिए क्या डालने वाले है यह आप जरूर देखेगा तो पूरा वीडियो आप जरूर देखना तो सारे निम्बू का रस में इसी तरह से निकाल देती हूँ और निम् कितना अच्छा हमारा निम्बू का रस निकला है रसदार निम्बू थे तो अच्छा सा निम्बू का रस निकला है अभी यह मैंने तीन टेबल स्पूर नमक लिया है जी हाँ नमक ढालने से यह प्रिजर्वेटिव का काम करेगा और हमारा निम्बू का रस बिगड़ेगा भी नहीं करीब 700 ml जी इतना निम्बू का रज हमारा निकला है क्योंकि ये बहुत ही रस्तदार निम्बू थे और अब हम इसे स्टोर कर लेंगे तो नमक भी अच्छे से गूल चुका है तो अभी मैंने एक काचकी बोटल धो के पोच के थोड़ी देर दुप में रखके ले ल अच्छे से डखकन बंद करके फ्रीज में रख देंगे नॉर्मल फ्रीज में ही रखना है और इस तरह से हम एक साल तक स्टोर करेंगे तो हमारा जो रह से वो बिल्कुल भी कड़वा नहीं बनेगा जो मैंने छोटी छोटी टीप्स आपको दी है वो आप जरूर दियान और अच्छे से हम इसको भी मिक्स कर लेंगे तो इस नमक वाले निम्बू के छिलके से हम तांबे पितल के बरतन अच्छे से चमका सकते हैं तो मैं इसके लिए यूज में लेने वाली हूँ तो पहले मैं नमक डालके अच्छे से छिलकों को नमक के साथ मिक्स कर लेती हूँ और थोड़े छिलके में एक बॉक्स में भर दूँगी और बाकी के जो निम्बू के छिलके बचेंगे वो मैं दो से तीन दिन के लिए दूप में रख दूँगी और अच्छे से ये सूप जाए बाद में इसको भी मैं एर टाइट डिबे में भर दूँगी और जब भी हमें ताबे पितल के बरतन मांजने होगे तो मैं दो-तीन चिलका निकाल दूँगी और इसको गरम पानी में बीगो के बाद में इसको भी यूज मे ले सकते हैं तो निम्बू के रस के साथ हम निम्बू के छिलके का भी अच्छे से यूज़ करेंगे तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा आप comment box में जरूर लिखेगा